खून में हीमोग्लोबिन या रेड ब्लड सेल्स की कमी को एनीमिया कहते हैं। इस रोग में शरीर के ब्लड सेल्स लेवल सामान्य से कम हो जाता है और महिलाओं में एनीमिया की शिकायत ज़्यादा पाई जाती है। इसकी मुख्य वजह मासिक धर्म होता है। क्या आप जानते हैं कि एनीमिया क्या है? एनीमिया के लक्षण क्या हैं? एनीमिया होने के कारण क्या क्या होते हैं? और एनीमिया का घरेलू उपचार कैसे किया जा सकता है? आज इसी के बारे में हम जानकारी देंगे। पुरुष भी एनीमिया से पीड़ित हो जाते हैं। आमतौर पर पुरुषों में साढ़े तेरह ग्राम से कम हीमोग्लोबिन और महिलाओं में बारह ग्राम से कम हीमोग्लोबिन है तो इस स्थिति को एनीमिया कहते हैं। आप एनीमिया से ग्रस्त होने पर घरेलू उपचार से अपने को स्वस्थ बना सकते हैं। तो आइए जानते हैं, महिलाओं और पुरुषों को एनीमिया है तो उसका घरेलू इलाज क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। कई समस्याएँ हो सकती हैं जैसे अल्सर, बवासीर, जठर और कैंसर। पुरुषों की तुलना में महिलाएँ एनीमिया का शिकार ज़्यादा बनती हैं। आजकल के युग में लड़कियों में डाइटिंग का ट्रेंड चला है, जिससे लड़कियाँ एनीमिया का शिकार बनती जा रही हैं। दूध पिलाने वाली महिलाओं को भी एनीमिया होने का खतरा रहता है और मासिक धर्म के दौरान अधिक रक्त निकलने का एनीमिया हो सकता है। गर्भाशय का ट्यूमर होने पर भी एनीमिया हो सकता है और हेल्दी महिला के शरीर में हीमोग्लोबिन का नॉर्मल लेवल 11 ग्राम होता है। एनीमिया होने के कई लक्षण हैं जो आपको महसूस हो सकते हैं, जैसे काम करते समय जल्दी थक जाना, सीढ़ियाँ चढ़ते समय सांस फूलना, दिन भर कमजोरी महसूस होना, अधिकतर सांस लेने में कमजोरी होती है, आंखों के सामने अंधेरा छाता है, चक्कर आते हैं, सिर और सीने में दर्द रहता है, पैरों के तलवा और हथेलियाँ ठंडी रहती हैं, आंखों का पीलापन भी एनीमिया दर्शाने का सर्वोत्तम तरीका है। एनीमिया की वजह से आपके बाल भी झड़ सकते हैं। तो आइए जानते हैं अब कुछ ऐसे घरेलू उपायों को जिनकी सहायता से आप एनीमिया से बच सकते हैं। एनीमिया की शिकायत होने पर अंजीर का सेवन करें। दस मुनक्के और पाँच अंजीर को एक गिलास दूध में उबाल लें, फिर उसे पी लें। एनीमिया में बादाम का सेवन करना चाहिए, इससे खून की कमी दूर होती है और यह शरीर को स्वस्थ बनाए रखता है। आप मेथी से एनीमिया का उपचार कर सकते हैं। मेथी का सेवन करने से खून बढ़ता है। कच्ची मेथी खाने से भी शरीर को आयरन मिल जाता है। पालक आसानी से मिलने वाली शाक है। खून की कमी को दूर करने के लिए पालक बहुत ज़रूरी है और पालक में भरपूर मात्रा में लौह तत्व पाया जाता है। दोस्तों, आप यह भी जानते होंगे कि सोयाबीन शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसके सेवन से शरीर में खून की वृद्धि होती है और खून की कमी को दूर करने के लिए सोयाबीन का महत्वपूर्ण स्थान है। सेब के रस में दो चम्मच शहद मिलाकर रोज़ पीने से भी खून की कमी दूर हो जाती है। तुलसी के रोजाना सेवन करने से खून की समस्या, जो खून की कमी की समस्या दूर हो जाती है दोस्तों। चुकंदर में आयरन बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है। इसे आप सलाद के रूप में प्रयोग कर सकते हैं और इसका रस दिन में दो बार पिएं।
अंगूर में आयरन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, इसलिए अंगूर का सेवन कर सकते हैं। पके हुए आम का सेवन करने से भी हीमोग्लोबिन बढ़ जाता है। प्रतिदिन खाली पेट 20 मिलीलीटर एलोवेरा जूस लें, इससे भी खून की कमी दूर हो जाती है। तो दोस्तों, ये थी वो चीज़ें जो आपके खून खून की कमी को दूर करेंगी और एनीमिया की समस्या से निजात दिलाएंगी। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्थ्यवर्धक जानकारी लेकर आते रहेंगे, तो जुड़े रहे remedy updates के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।